जैसिरी राम, जैसिरी राम, आयोध्य में राम मंदिर के गरव ग्रह में राम लला की प्राण प्रतिष्टा के मौके पर राम भगतों का काफी उसा देखनी को मिल रहा है राम लला की प्राण प्रतिष्टा को लेकर तैयारियां पूरी हो गई है पूरे देश में इस वक्त जसन का माहूल बना हुआ है 22 जनवरी को राम लला अयोध्या में बने भवे राम मंदिर में वराजमन हो जाएंगे राम लला की मूर्ती की प्राण प्रतिष्टा के मौके पर राम भक्तों ने घर घर जा कर लोगों को राम लला की प्राण प्रतिष्टा के लिए निमंतरन पत्र भी दिये हैं उस निमंतरन पत्र में पीले चावल बाटी गए थे लेकिन क्या आप जानते हैं कि राममंदिर से आए इन चावलों का क्या करें आखिरकार इन चावलों का कहां इस्तिमाल करें इसके बारे में इसकी जानकरी आपको बता रही है पंडित दिली पे दोधी का कहना है कि राम लला की प्राण प्रतिष्टा के लिए नोता के रूप में मिले पीले चावलो को बहुत सुब माना जा रहा है किसी भी सुब कार्रे करने से पहले इन चावलो को मस्तक पर लाकर तिलक करें इसे घर में खुसी आती हैं ऐसा करने से कोई भी कारे आसानी से बन जाता है इसके अलावा लोगों के घर घर राम मंदिर से आए पी ले चावलों को आप खीर में इस्तिमाल कर सकते हैं और केसर डाल कर भगवान को भोग लगा सकते ही इसके अलावा परिवार सहीत इस प्रसाद को ग्रहन करें ऐसी मानेता है कि इसे परिवार में मिठास बढ़ती है सकारात्मक उर जाती है और सभी परिषानिया दूर होती है भगवान राम के साथ आपको भगवान हनुमान जी का भी आसिरवाद उस्तो प्राप्त होता है वही राम मंदिर से आए पीले चावल को नई दूलन अपनी पहली रसोई में इन चावलों का प्रियोग कर सकती है मानेता है कि इससे मा अनपूर्णा की घर में वास करती है ससुराल के रिष्टे मजदूत होते हैं भगवान राम के साथ आपको भगवान हनुमान जी का भी आसिरवाद मिलता है राममंदिर से आए पीले चावल को घर में बेटी की साथी है तो उसे पीले चावल को अक्षत में डाल दे इससे घर में वरकत आती है और ससुराल और माय का दोनों घर में सुक्सान्ती और सम्रद्धी बनी रेती है भगवान राम के साथ आपको भगवान हनुमान जी का भी आज सिर्वाद मिलता है तब तक कि सबसे भड़ी ख़बर इस वक्ता रही है राम मंदिर से आए पीले चंवालों का इस प्रिकार आप दोस्तों उप्योग कर सकते हैं ताकि आपके घर सुखसानती रहे बतादे कि 22 जन्वारी का दिन हर किसी के लिए एतिहास करेने वाला है और कुछ घंटे की बात है जब फिर्वू सिरी राम आयद्धा में विराजमान होंगी कॉमेंट बॉक्स में जैसी राम जरूर लिखें